जय हिंद students, I am Prathamesh Ranjani, your polity mentor, और मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं defence wallah के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर। अपनी Polity की सीरीज को आगे बढ़ाते हैं क्योंकि आपके cds एग्जामिनेशन के लिए Polity एज अ सब्जेक्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और, अ, मैं आशा करता हूं कि आप सभी लोग रिवाइज कर रहे होंगे, because मैं हर बार आपको बोलता हूं रिवीजन करिएगा, रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है आपके इस एग्जामिनेशन के लिए। चलिए हम आज के टॉपिक को शुरू करते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे because ऑलरेडी आप लोगों के पास बहुत कम टाइम है, बहुत सारे सब्जेक्ट्स पढ़ने होते हैं। आज Polity का एक छोटा सा टॉपिक हम कंप्लीट करने वाले हैं। ये टॉपिक बहुत बड़ा नहीं है, छोटा सा टॉपिक है Polity का, बट कई बार इससे एग्जामिनेशंस के अंदर क्वेश्चन पूछे भी गए हैं और कई बार इनडायरेक्टली भी क्वेश्चंस आए हैं। That's why इसे कंप्लीट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। देखिए दो टॉपिक्स आज हम करने वाले हैं कवर, देखिए union and territory and citizenship, तो ये हम कवर करेंगे। That means आप ये मानकर चलिए कि आर्टिकल 1 से लेकर संविधान के अंदर जो आर्टिकल्स हैं हमारे, उसमें आर्टिकल 1 से लेकर आज हम आर्टिकल 11 तक कंप्लीट करेंगे, जो कि इंपॉर्टेंट है। मैं ये नहीं बोलने वाला हूं कि इन टॉपिक से बहुत डिटेल में क्वेश्चन पूछे जाएंगे या बहुत डीपली क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपको सिर्फ थोड़ी सी समझ होनी चाहिए इस टॉपिक की। टॉपिक ज़्यादा बड़ा नहीं है, टॉपिक छोटा ही रहेगा। तो समझते हैं हम इन टॉपिक को। देखिए अब क्या-क्या करने वाले हैं। सबसे पहले हम समझेंगे यूनियन एंड इट्स टेरिटरी, ठीक है, जो कि आर्टिकल 1 से स्टार्ट होता है। याद रखिएगा आर्टिकल 1 इसी के अंदर आता है और आर्टिकल 1 को लेकर अभी करंट अफेयर्स के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें पूछी गई हैं, कई सारे मुद्दे उठ रहे थे कि भारत क्या राज्यों का संघ है, यूनियन ऑफ स्टेट है, क्या होता है इसका मतलब। तो ये सारी चीज़ें हम समझेंगे और आर्टिकल 1 से लेकर आर्टिकल 5 तक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें रहने वाली है। आगे हम पढ़ेंगे सिटीजनशिप, सिटीजनशिप के बारे में भी जानेंगे। सिटीजनशिप संविधान के पार्ट 2 के अंदर आती है और आर्टिकल 5 से लेकर 11 तक सिटीजनशिप के बारे में हम बात करेंगे। सिटीजनशिप का जो कॉन्सेप्ट है हमने कहाँ से लिया है हम सभी जानते हैं। मैं आपको ऑलरेडी प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर बता चुका हूं कि जो सिटीजनशिप का कॉन्सेप्ट है वो हमने बोरो किया है यूके के कॉन्स्टिट्यूशन से, मतलब अमेरिका के नहीं किया है, हमने ब्रिटिश संविधान से इस चीज़ को बोरो किया है because UK के अंदर सिंगल सिटीजनशिप का प्रावधान है, एक एकल नागरिकता का प्रावधान है जो कि हमारे एक यूनिटी को और भी ज़्यादा मजबूत करता है। दोहरी नागरिकता हमारे देश में नहीं है, ड्यूल सिटीजनशिप नहीं है, हमारे देश में सिंगल सिटीजनशिप दी जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं दोनों ही टॉपिक्स को। सबसे पहले आर्टिकल 1 की हम बात करेंगे, the union and its territory की बात करेंगे। आर्टिकल 1 से लेकर आर्टिकल 4 तक इसके बारे में बताया गया है। अब सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल इस पूरे लेक्चर के अंदर अगर मैं कहूंगा तो वो होता है आपका आर्टिकल 1, जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है because सिर्फ cds ही नहीं, अगर आप किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, सीएपीएफ की तैयारी कर रहे हैं, आप यूपीएससी सीएससी की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, एनडीए की तैयारी कर रहे हैं या स्टेट पीसीएस की तैयारी भी कर रहे हैं, तो आर्टिकल 1 को लेकर बहुत सारे क्वेश्चंस लास्ट 5 ईयर के अंदर पूछे गए हैं।
दैट्स वाई इस आर्टिकल को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेक्चर के बीच में मैं कुछ क्वेश्चंस भी आपसे करूंगा, उन क्वेश्चंस का आंसर आपको कमेंट बॉक्स के अंदर करना है। अगर आपने पुराने लेक्चर्स देखे होंगे तो आप उन क्वेश्चंस का आंसर बड़ी आसानी से कर पाएंगे। चलिए आर्टिकल वन से लेके फोर तक सबसे पहले हम बात करते हैं आर्टिकल वन की। पहले मैं आपको आर्टिकल बता देता हूं, देन हम इस पिक्चर के ऊपर आएंगे। आर्टिकल वन क्या कहता है? बेसिकली आर्टिकल वन कुछ चीजें बताता है, कुछ चीजें आर्टिकल वन के अंदर डिफाइन की गई है। आर्टिकल वन पहली बात करता है कि India that is Bharat shall be a union of states. शुरुआत की लाइन में आर्टिकल वन की ये लिखा गया है कि इंडिया दैट इज भारत, मतलब पहली ही लाइन से समझ में आ जाता है कि हमारे देश के ऑफिशियली दो नाम हैं। पहला लिखा है इंडिया और दूसरा है दैट इज भारत। मतलब हिंदी में अगर नाम की बात करें तो वो हो, वो होगा भारत, और अगर हम इंग्लिश में बात करें तो बेसिकली यहाँ पर इंडिया के नाम से इसे जाना जाएगा। ये चीज आर्टिकल वन के अंदर लिखी है क्योंकि दोनों का नाम सिमिलर प्लेस पर रखा गया है और ये बताया गया है कि India that means Bharat, India मतलब भारत। देखिए, जब नाम को लेकर बहस चल रही थी, संविधान सभा जो देश का संविधान बना रही थी, आर्टिकल वन की जब बात आई और देश के नाम को लेकर यहाँ पर बड़ी लंबी बहस चली। कुछ लोग इस पक्ष में थे कि देश का नाम इंडिया होना चाहिए, जो कि एक मॉडर्न नाम है, एक लेटेस्ट नाम है, इंडिया नाम होना चाहिए। कुछ लोग इस पक्ष में थे कि हमारा जो देश का नाम है वो हिंदी में होना चाहिए, भारत होना चाहिए, क्योंकि हमारी संस्कृति को दर्शाता है। और इसी चीज को ध्यान में रखते हुए दोनों नाम यहाँ पर रखे गए, इंडिया दैट इज भारत. और इसके बाद एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर दिया गया है, shall be a union of state. Union of states का मतलब होता है राज्यों का संघ। अब राज्यों के संघ का क्या मतलब है, आइए इस स्लाइड से हम जानते हैं। राज्यों के संघ का क्या मतलब है। देखिए, अगर ये जो छोटी छोटी सर्कल आप देख रहे हैं, इन्हें मैं स्टेट्स मानूं, मान लीजिए ये एमपी है, ये यूपी है, ये बिहार है, ये आसाम है, ये बंगाल वेस्ट बंगाल है, ये झारखंड है। मान लीजिए ये सारे के सारे स्टेट्स हैं, ठीक है। और ये जो बड़ी सी बॉल है, जो बड़ा सा सर्कल है, ये हमारा है यूनियन। तो हमारा देश यूनियन ऑफ स्टेट्स है कि जितने भी राज्य हैं वो इस यूनियन के अंदर आते हैं। ये देखिए, एमपी भी इसके अंदर है, यूपी भी इसके अंदर है, बिहार भी इसके अंदर है, जितने भी राज्य हमारे देश के अंदर है वो सारे के सारे इस यूनियन का हिस्सा है, राज्यों का संघ है। मतलब कोई भी राज्य अलग नहीं है। यहाँ पर यूनिटी की बात कर रहे हैं, यूनियन ऑफ स्टेट्स की जो देश है वो देश अलग अलग राज्यों से मिलकर बना है। और यहां पर राइट टू सिकेड नहीं दिया जाता। राइट टू सिकेड का मतलब ये होता है कि किसी भी राज्य को ये अधिकार नहीं है कि वो अपने आप को इस यूनियन से अलग कर ले, ये अधिकार नहीं दिया गया है। मुझे बताइएगा कि जब हमारे देश का संविधान बन रहा था तो कौन सा एक ऐसा कमीशन आया था, कौन सा एक ऐसा एक मिशन आया था जिसने हमें ये प्रस्ताव दिया था कि हाँ संविधान सभा बना दी जाएगी, बट उन्होंने राइट टू सिकेट की बात कर दी थी और इसी के बाद यहाँ पर हमने उस कमीशन की बात नहीं मानी थी। अगर आपने पिछले लेक्चर्स देखे तो आप इसका आंसर जरूर देंगे, ये मुझे बताइएगा। तो साफ साफ तौर पर लिख दिया गया है पहले ही आर्टिकल में कि हमारा देश भारत राज्यों का एक संघ होगा, यूनियन ऑफ स्टेट्स होगा, किसी भी राज्य को देश से इस यूनियन से बाहर जाने का अधिकार नहीं है और सारे राज्यों से मिलकर ही हमारा देश बना है। ये हमारी एक यूनिटी को दर्शाता है। ये बात कही गई है आर्टिकल वन के अंदर पहली ही लाइन में। अब इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की अगर बात की जाए, the state and the territories thereof shall be as specified in the first schedule. इसके बाद आर्टिकल वन के अंदर वो सारी सारी टेरिटरीज दी गई है, मतलब जितने भी स्टेट्स हमारे देश के अंदर है, ध्यान से सुनिएगा, जितनी भी स्टेट्स हैं, जितनी भी यूनियन टेरिटरीज हैं, सभी की बाउंड्रीज को इसमें बेसिकली बताया गया है, किसकी बाउंड्री कहां तक है, ज्यूरिडिक्शन का एरिया कहां तक है, ये सारी चीजें बताई गई है आर्टिकल वन के अंदर। स्टेट्स के नाम भी देकर रखे गए हैं और जितनी भी यूनियन टेरिटरीज हैं उनके भी नाम देकर रखे हैं। देखिए क्या क्या दिया है इसमें, टेरिटरीज ऑफ द स्टेट्स की कहां कहां तक हिस्सा होगा हर राज्य का, किस राज्य का एरिया कहां तक है, दैट मीन्स मध्य प्रदेश कहां तक है, पश्चिम बंगाल कहां तक रहेगा, जुडिशरी कहां तक है। इसके बाद जितनी भी यूटीज हैं उनके नाम दिए गए हैं, उनका एरिया दिया गया है। साथ ही territories that may be acquired by government of India at any time. देखिए ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसमें वो सारी टेरिटरीज भी आ जाएगी जो भारत सरकार के द्वारा कभी भी एक्वायर की जा सकती है। बेसिकली आर्टिकल वन ये भी बताता है कि जो नाम दे दिए गए हैं आर्टिकल वन के अंदर, जितनी यूटीज के नाम दिए गए हैं, जितनी टेरिटरीज के नाम दिए गए हैं, जितनी स्टेट्स के नाम दिए गए हैं, वो फिक्स नहीं है। हो सकता है कि आगे जाके भारत कोई एरिया एक्वायर कर ले या कोई स्टेट्स दो पार्ट में डिवाइड हो जाए, जैसा कि हमने देखा है कि मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ दो अलग अलग स्टेट्स बन गए थे, उनके नाम भी इसमें लिखे जाएंगे। तो आर्टिकल वन इसी की बात करता है, क्योंकि देखिए देश की आज़ादी से पहले हम जानते हैं कि आज़ादी के पहले का मैच है, बहुत मैप है, बहुत सारे जो एरिया था वो किसी के डच के पास था, कोई फ्रांसीसी कॉलोनी थी, कोई अगर बात की जाए तो अंग्रेजों की कॉलोनी थी। दैट्स वाई इन सारी चीज़ों के बाद इस आर्टिकल वन को रखा गया कि आगे जाकर भी अगर कोई एरिया हम एक्वायर करते हैं आज भी, वो भी भारत का हिस्सा ही होगा और उसका नाम भी बेसिकली कहाँ पर आ जाएगा, आर्टिकल वन के अंदर उसका नाम आ सकता है। तो जो स्टेट्स के नाम है, जो यूनियन टेरिटरीज के नाम है, वो फिक्स नहीं है, उन्हें चेंज किया जा सकता है। तो ये था हमारा आर्टिकल वन। याद रखिएगा आर्टिकल वन के बारे में एक जो वर्ड था यूनियन ऑफ स्टेट्स, राज्यों का संघ, इसको लेकर एक बहुत बड़ी बहस संविधान सभा के अंदर चली थी और इसी को लेकर यहां पर एक सवाल उठाया गया था कि वाई यूनियन नॉट फेडरेशन. जैसे कि अमेरिका के अंदर जो जितने भी स्टेट्स हैं वो एक फेडरेशन है, तो हमारे देश में यूनियन वर्ड क्यों लिया गया है?
संघ क्यों लिया गया, फेडरेशन क्यों नहीं लिया गया, ऐसा क्यों नहीं किया गया कि यूनियन अलग हो गया या सेंट्रल गवर्नमेंट अलग है, स्टेट गवर्नमेंट्स अलग है, स्टेट गवर्नमेंट्स के पास राइट टू सिकेट है, ऐसा क्यों नहीं कहा गया है? तो इसका जवाब यहाँ पर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब ने दिया था। बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही सुलझा हुआ जवाब उन्होंने दिया था। Doctor Bhimrao Ambedkar replied, the phrase union of state has been preferred to federation of states for two reasons. ये दो रीजन की वजह से हमने यूनियन ऑफ स्टेट्स वर्ड लिया है, ना कि फेडरेशन ऑफ स्टेट्स लिया। फेडरेशन का क्या मतलब है? काइंड ऑफ एक कॉन्ट्रैक्ट होता है। आगे बात करते हैं, दो रीजन बताया। पहला था one, the Indian federation is not the result of an agreement among the states like the American federation. America के अंदर जब अमेरिका की क्रांति हुई, अमेरिकन क्रांति के बाद जितने भी वहां के स्टेट्स थे उन्होंने एक कॉन्ट्रैक्ट बना लिया, एक एग्रीमेंट बना लिया कि अब हम साथ में रहेंगे। पर भारत के अंदर ऐसी चीज़ नहीं है। भारत के अंदर हम बात करते हैं यूनिटी की, तो यहाँ पर कभी भी ये चीज़ नहीं होती है कि स्टेट्स के पास एक कॉन्ट्रैक्ट के तरीके से हम लोग एक साथ जुड़ गए हैं या ऐसा कुछ भी नहीं है। दैट्स वाई यहाँ पर हमने यूनियन वर्ड लिया है, बिकॉज हमारे यहाँ का जो फेडरेशन है या हमारे यहाँ का जो यूनिटी है वो किसी भी एग्रीमेंट का रिजल्ट नहीं है। तो एग्रीमेंट का रिजल्ट नहीं है, एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है। सारे जितने भी राष्ट्र हैं, जितने भी राष्ट्र तो नहीं बोलूंगा मैं, जितने भी हमारे स्टेट्स हैं, सभी के सभी ये चाहते थे कि वो हमारे देश के साथ जुड़े और इसके लिए कोई एग्रीमेंट नहीं लिया था। दैट्स वाई हमारा राज्यों का संघ है, यूनियन ऑफ स्टेट्स है, ना कि अगर बात की जाए कि फेडरेशन ऑफ स्टेट्स है। इसके बाद सेकंड रीजन बताया, the states have no right to secede. जैसा कि मैंने आपको बताया, हमारे यहाँ पर राज्यों को अलग होने का अधिकार नहीं है। The states has no right to secede, कोई अलग होने का अधिकार है ही नहीं। तो जब अलग होने का अधिकार ही नहीं है तो फेडरेशन आप उसे कैसे कह सकते हैं? दैट्स वाई हमारा देश के अंदर जो वर्ड लिया गया है वो है यूनियन ऑफ स्टेट्स। याद रखिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ये आर्टिकल है, इसीलिए इसको समझने में थोड़ा सा टाइम लगा है। इसके बाद हम बात करते हैं आर्टिकल टू की। आर्टिकल टू किसकी बात करता है? देखिए, इस तरह के आर्टिकल्स को समझने के लिए आपको इनकी कुछ लाइनों को पढ़ना पड़ेगा, रटना नहीं है इन आर्टिकल्स को, सिर्फ कुछ चीजें याद रखनी है, एक माइंड मैप बना लेना है। कुछ भी करके आप शॉर्ट नोट्स के अंदर, चाहे तो एक पॉइंट के अंदर आप नोट कर सकते हैं कि आप बेसिकली क्या समझते हैं इस स्लाइड से या क्या समझते हैं इस आर्टिकल से। एक पॉइंट आपको नोट करना होता है। देखिए, नोट्स बनाने का तरीका यही होता है कि आप पूरी की पूरी किताब नहीं लिख सकते हैं, आप सिर्फ उस पेज से रिलेटेड या उस प्रेजेंटेशन से रिलेटेड या उस टॉपिक से रिलेटेड एक या दो पॉइंट्स लिखते हैं, और जब भी आप रिवाइज करते हैं तो एक या दो पॉइंट्स को पढ़ने के बाद ही आपको सारी चीज़ें रिकॉल हो जाती है। यही नोट्स का मतलब होता है, ना कि पूरी किताब बनाना। तो मैं भी यही चाहूँगा कि अगर आप लेक्चर देख रहे हैं तो हर आर्टिकल को लेकर कुछ पॉइंट्स ऐड कर लीजिए खाली, बिकॉज ये पॉइंट्स ही आपको बताएंगे कि बेसिकली आर्टिकल क्या है, क्या रहा है। चलिए बात करते हैं आर्टिकल टू की। पार्लियामेंट में may by law admit into the union और establish new states on such terms and condition as it thinks fit. मतलब पार्लियामेंट के पास ये पावर है कि वो नए स्टेट्स को ऐड कर सकते हैं, ठीक है। उनको जो लगता है कि पार्लियामेंट को लगता है कि इस स्टेट को भारत में मिला लेना चाहिए, तो पार्लियामेंट के पास बेसिकली ये पावर है। आगे ये बात कर रहा है बेसिकली आर्टिकल टू दो चीजों की बात करता है। The power to admit into the union of state.
new state और the power to establish new state. देखिए बेसिकली यहाँ पर ये क्या बात कर रहा है, ये दोनों चीजें जो है वो अपने आप से थोड़ी सी अलग है, बट जो मेजर पॉइंट है वो मैं आपको बता देता हूँ, बिकॉज बहुत डिटेल में आपको नहीं जाना है। आपका जो एग्जाम है cds है तो cds लेवल तक ही हम जाएंगे, बहुत डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा। आर्टिकल 2 बेसिकली बात करता है कि हमारे देश के पास, हमारे पार्लियामेंट के पास ये अधिकार है कि किसी भी नई स्टेट को भारत का हिस्सा बनाया जा सकता है। न्यू स्टेट्स की बात की जा रही है यहाँ पर, एग्जिस्टिंग स्टेट की बात नहीं की जा रही है। आर्टिकल 2 ये कहता है कि कोई ऐसा एरिया जो कि अभी भारत का हिस्सा नहीं है बट बाद में भारत में हमने उसको मिला लिया, हमारे देश में उसको मिला लिया, तो वो भारत का हिस्सा बनाया जा सकता है पार्लियामेंट के थ्रू, पार्लियामेंट को भारत का हिस्सा बना देगा। आर्टिकल 2 बात करता है न्यू स्टेट की, ये पॉइंट याद रखिएगा, न्यू स्टेट, एग्जिस्टिंग स्टेट की बात नहीं करता है। जैसे कि अगर आप देखेंगे सिक्किम, इसके बाद अगर सिक्किम की पौंडीचेरी की मैं बात करूं, पौंडीचेरी के बाद गोवा की बात की जाए, दमन एंड दीव की बात की जाए, ये आप देखेंगे कि आज़ादी के बाद 1947 की मैं बात कर रहा हूं, उस समय पर ये भारत का हिस्सा नहीं थे, इन्हें बाद में भारत का हिस्सा बनाया गया था। मुझे अब मेरा क्वेश्चन आपसे ये है, मुझे बताइए कि जो गोवा है वो किसकी कॉलोनी थी? फ्रेंच की, पोर्चुगीज की, किसकी कॉलोनी थी? और दमन दीव किसकी कॉलोनी थी? इनको बाद में भारत का, भारत के अंदर एक राज्य का दर्जा दिया गया है, स्टेट का दर्जा दिया गया है, यूटी का दर्जा दिया गया है, शुरुआत में नहीं थे। तो बेसिकली आर्टिकल 2 इसी की बात करता है कि जो एग्जिस्टिंग स्टेट है उनकी यहां पर बात नहीं की जा रही है, कोई नया स्टेट जो है उसको अगर भारत में मिलाना है तो आर्टिकल 2 का सहारा उसमें लिया जाएगा। आर्टिकल 2 उसकी बात करता है और पार्लियामेंट के पास ये पावर है कि वो किसी भी एरिया को इंडियन स्टेट्स में मिला सकते हैं, भारत का एरिया घोषित कर सकते हैं। हालांकि इसको अगर आप बहुत डिटेल में पढ़ेंगे तो अलग-अलग क्लॉजेस इसमें आते हैं, बट अभी आपके cds एग्जामिनेशन के हिसाब से वो जानना जरूरी नहीं है। तो अभी आप आर्टिकल 2 को इस तरीके से याद रखिए कि किसी भी एरिया को भारत का हिस्सा बनाया जा सकता है, पार्लियामेंट के पास ये पावर है। और आर्टिकल 2 बात करता है न्यू स्टेट की, ना कि एग्जिस्टिंग स्टेट की। अब इसी तरह आर्टिकल 3 है, आर्टिकल 3 बात करता है formation of new states and alteration of areas, boundaries और names of the existing states. देखिए बेसिकली आर्टिकल 3 बात करता है एग्जिस्टिंग स्टेट्स की, कि एग्जिस्टिंग स्टेट्स की अगर बाउंड्रीज को चेंज करना है, एग्जिस्टिंग स्टेट्स के नाम को चेंज करना है, एग्जिस्टिंग स्टेट्स को एक पार्ट को दो पार्ट में करना है, तो ये काम आर्टिकल 3 के सहारे किया जा सकता है। आर्टिकल 3 इसी की बात करता है। जैसे एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तेलंगाना एंड हैदराबाद, ये पूरा देखेंगे तो बेसिकली ये आंध्र प्रदेश का हिस्सा था, आंध्र प्रदेश का एक ही स्टेट थी। उसके बाद आंध्र प्रदेश के बाद आंध्र प्रदेश को दो हिस्सों में किया गया, एक बना तेलंगाना, काफी लंबे समय से मांग उठ रही थी, और एक बना आंध्र प्रदेश। तो बेसिकली उसी की बात कर रहे हैं कि एक ही स्टेट को या एक ही राज्य को अगर उसकी बाउंड्रीज को अल्टर करना है या दो स्टेट्स में डिवाइड करना है, जैसे मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की यहाँ पर बात कर ली जाए, तो ये सारी चीजें आर्टिकल 3 के सहारे की जा सकती हैं। जैसे कि यहाँ पर लिखा है, इसमें बहुत सारे क्लॉजेस हैं, बहुत सारे पॉइंट्स हैं। जैसे पहली बात करते हैं form a new state by separation of territory from any state, मतलब एक नया स्टेट बनाया जा सकता है टेरिटरी को सेपरेट करके। मान लीजिए कि ये पूरा का पूरा स्टेट आंध्र प्रदेश था, इसमें क्या करा हमने, टेरिटरी को सेपरेट कर दिया और दो स्टेट्स बना दी, एक तेलंगाना हो गया और एक आंध्र प्रदेश हो गया। तो ये किया जा सकता है, ये आर्टिकल थ्री परमिशन देता है। इसके अलावा यहाँ पर बहुत सारी बात करता है कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ स्टेट्स की बात नहीं कर रहा है, यहाँ पर यूटीज की भी बात की जा रही है। और साथ में ये कहता है कि बाय यूनाइटिंग टू और मोर स्टेट्स, सिर्फ अलग करने की बात नहीं है, दो या दो से ज़्यादा स्टेट्स को मिला के भी एक राज्य बनाया जा सकता है। मतलब आगे जाके ये भी हो सकता है कि दो स्टेट्स को मिला दिया जाए और एक अकेला स्टेट बन जाए। तो ये चीज़ें इसके अंदर लिखी है। आगे इसमें बहुत सारे पॉइंट्स हैं, डिटेल में डिस्कस करते हैं। इसके बाद increase the area of any state, किसी भी राज्य का एरिया इंक्रीज करना हो, दैट मीन्स बाउंड्रीज को अल्टर करना हो, वो चीज़ भी की जा सकती है आर्टिकल थ्री के सहारे। आगे हम बात करेंगे diminish the area of any state, किसी भी स्टेट के एरिया को कम करना हो। जैसे एग्जाम्पल की बात की जाए, जब मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग हुआ, दो नए स्टेट्स, नया स्टेट बना छत्तीसगढ़, उस समय मध्य प्रदेश की बाउंड्री कम हो गई क्योंकि मध्य प्रदेश का बहुत सारे एरिया छत्तीसगढ़ के अंदर चला गया था। ये चीज़ भी आर्टिकल थ्री के सहारे ही की गई थी। तो आर्टिकल थ्री इसकी भी बात करता है कि diminish the boundary of any state. आगे alter the boundaries of any state, किसी स्टेट की बाउंड्रीज को बढ़ाया भी जा सकता है। साथ ही साथ alter the name of any states, किसी भी स्टेट के नाम को भी चेंज किया जा सकता है। अगर किसी राज्य का नाम चेंज हो रहा है वो भी आर्टिकल थ्री के सहारे ही चेंज होगा, याद रखिए, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। नेक्स्ट हम बात करते हैं आर्टिकल थ्री के अंदर। अब अगर ऐसा कुछ भी करना है, मान लीजिए कि एक नया स्टेट बनाना है, स्टेट की बाउंड्रीज को चेंज करना है, तो इस तरह का बिल, किस तरह का बिल होगा, पार्लियामेंट में क्या प्रोसेस होती है, हम पूरे डिटेल में नहीं जाएंगे, बट कुछ दो पॉइंट्स जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो जानना जरूरी है। जैसे a bill completing the above change can be introduced in the parliament only with the prior recommendation of the president. इस तरह का जब भी कोई बिल आता है कि स्टेट के नाम को चेंज करना है, स्टेट की बाउंड्रीज को चेंज करना है, एरियाज को चेंज करना है, अल्टर करना है, उस तरह के बिल को लाने के लिए प्रेसिडेंट की प्रायर परमिशन चाहिए। प्रेसिडेंट की परमिशन लेनी होगी आपको पहले कि क्या इस बिल को पार्लियामेंट में लाया जा सकता है या नहीं लाया जा सकता है। ये एक पॉइंट है जो पूछा गया एग्जामिनेशंस के अंदर, वो आप याद रखिएगा। क्या इसका हम डिटेल नहीं समझेंगे कि पार्लियामेंट में कैसे लाया जाता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आगे जाके जब मैं पार्लियामेंट आपको पढ़ाऊंगा, यूनियन लेजिस्लेचर हम पढ़ेंगे, पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग्स पढ़ेंगे, तो काफ़ी डिटेल में इस चीज़ को समझेंगे। अभी सिर्फ आपको ये समझना जरूरी है कि जब भी ऐसा कोई बिल आएगा उसमें प्रेसिडेंट का, ध्यान से सुनिएगा, प्रेसिडेंट का कंसेंट लेना जरूरी है, प्रेसिडेंट का रिकमेंडेशन जरूरी होता है उस बिल को प्रेजेंट करने के लिए। इसके बाद before recommending the bill the president has to refer the same state legislature concern for expressing its views within the specific period. जब इस तरह का बिल प्रेजेंट किया जाता है तो जिस भी स्टेट के अंदर ये चेंज आ रहा है, स्टेट का नाम चेंज हो रहा है, बाउंड्रीज अल्टर हो रही है, या स्टेट्स को डिवाइड करके दो राज्य बनाए जा रहे हैं, उस स्टेट का भी कंसर्न लिया जाता है, एक स्पेसिफिक टाइम दिया जाता है।
स्टेट को अपना कंसर्न देने के लिए स्टेट असेंबली अपना कंसर्न देती है, अपनी सहमति देती है और उसके बाद इस बिल के ऊपर बात की जाती है, वोटिंग होती है और जो भी राज्य है, जो भी राष्ट्र है, जो भी स्टेट्स हैं, उनका नाम चेंज करना है, बाउंड्री चेंज करना है, इस बात को तय किया जाता है। अब मेरा प्रश्न आपसे ये है, हालांकि प्रश्न काफ़ी मुश्किल है, आप इस बारे में सोचिएगा, अगर आपको नहीं आएगा तो मैं नेक्स्ट लेक्चर में आपको डिटेल में इसका आंसर बताऊंगा। पर मेरा प्रश्न आपसे ये है कि क्या उस स्टेट का जो कंसर्न है वो मैटर करता है? मान लीजिए किसी स्टेट ने ये कह दिया कि नहीं, हमें अपनी बाउंड्री चेंज नहीं करनी या हमें अपना नाम चेंज नहीं करना, तो क्या हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है या हमारे जो प्रेसिडेंट है वो इस बात को मानने के लिए बाउंड होते हैं? हमारे देश का जो यूनियन लेजिस्लेचर है क्या वो इस बात को मानने के लिए बाउंड होता है कि हाँ, स्टेट ने अगर कंसेंट नहीं दिया, स्टेट ने अगर सहमति नहीं दी है तो फिर नाम चेंज नहीं किया जा सकता? क्या ऐसा होता है? अगर ऐसा होता है तो बताइएगा, नहीं होता है तो भी कमेंट कीजिएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ध्यान से सुनिएगा, ये बहुत बड़ी बड़ी एग्जाम्स के अंदर पूछा गया है क्वेश्चन, हालांकि cds के लिए भी इंपॉर्टेंट ही है। अब हम बात करते हैं आर्टिकल 4 की। आर्टिकल 4 सबसे अंतिम आर्टिकल है, declares that law made under the article 2 and 3, जो लॉ मेड किए जा रहे हैं, जैसे आर्टिकल 2 बात करता है किसी भी नए स्टेट के फॉर्मेशन की, एग्जिस्टिंग की बात नहीं कर रहा है, नए स्टेट के फॉर्मेशन की बात कर रहा है। आर्टिकल 3 बात करता है एग्जिस्टिंग स्टेट के बाउंड्रीज को अल्टर करने की, एग्जिस्टिंग स्टेट्स को डिवाइड करने की। तो यहाँ पर इन दोनों आर्टिकल्स के बारे में कहा जा रहा है कि declares that laws made under article 2 and 3 are not to be considered amendments of the constitution under article 368 की, इसे अमेंडमेंट नहीं माना जाएगा। मतलब अगर किसी नए राज्य को हमारे देश में जोड़ना है या स्टेट की बाउंड्रीज को अल्टर करना है तो जो आर्टिकल 368 के अंदर जो प्रोसेस दे के रखी है संविधान में संशोधन की, पार्ट 20 के अंदर आता है आर्टिकल 368, उस प्रोसेस से गुजरने की जरूरत यहाँ पर नहीं पड़ेगी और इसे एक अमेंडमेंट नहीं माना जाएगा। आप सिंपल मेजोरिटी के थ्रू, सिंपल मेजोरिटी क्या होती है वैसे मैंने लिख दिया बट स्टिल मैं बता दूं कि 50% प्लस 1, मान लीजिए कि 100 लोग लोकसभा के अंदर है, 100 मेंबर्स है, 100 मेंबर्स में से अगर 50% मतलब 50 प्लस 1 मेंबर्स ये एग्री कर जाते हैं कि हाँ नए स्टेट का फॉर्मेशन किया जाना चाहिए, तो स्टेट बन जाएगा। नेक्स्ट इसी को लेकर है, पार्ट 1 को लेकर ही है कि क्या अभी तक हमारे देश में अलग अलग स्टेट्स बने हैं, तो कौन सा स्टेट किससे अलग हुआ है, कौन सी बाउंड्रीज अल्टर की है, इसकी मैंने एक पूरी लिस्ट दे दी है। आप सभी को याद होगा 1953 की बात है। 1953 के अंदर एक कमीशन को सेटअप किया गया था जो था स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन, और इस कमीशन के रिकमेंडेशंस के ऊपर कई स्टेट्स को बनाया भी गया था, बाउंड्रीज को भी अल्टर किया गया था। इससे फजल अली कमीशन के नाम से भी जाना जाता था बिकॉज फजल अली इसके चेयरमैन थे। उनके साथ साथ एच एन कुंजरू भी थे और साथ ही साथ के एम पन्नीकर भी इस कमेटी के मेंबर थे। इस कमेटी ने अपनी काफ़ी रिकमेंडेशन दी थी और लिंग्विस्टिक बेस के ऊपर एक नया स्टेट भी बना था। आंध्र प्रदेश एक ऐसा देश था जो भाषा के आधार पर देश में बना था। इसकी रिकमेंडेशंस भी आई थी, देश में आंदोलन भी हुए, रिकमेंडेशंस के बाद काफ़ी चीज़ें हुई थी और उसके बाद भाषा के आधार पर जो पहला राज्य बना था वो था हमारा आंध्र प्रदेश। अब देखिए यहाँ पर बात हम करते हैं कि कौन-कौन से स्टेट्स कैसे कैसे बने।
देखिए, शुरुआती तौर पर अगर हम बात की जाए तो शुरुआत में 565 प्रिंसली स्टेट्स और 17 प्रोविंसेस थे, और उसके बाद जब देश आज़ाद हुआ तो 14 स्टेट्स और 6 यूटीज के अंदर इन्हें डिवाइड किया गया। मतलब 1947 की बात की जा रही है, उस टाइम पर 14 स्टेट्स थे और 6 यूटीज धीरे धीरे जो है, एकदम से नहीं आई थी, धीरे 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 वो बनती गई थी। अब धीरे धीरे क्या हुआ है, इसके बाद कौन कौन से स्टेट्स आए वो देखिएगा। गुजरात 1960 में गुजरात को बॉम्बे स्टेट से सेपरेट किया गया। वैसे ही दादर नागर हवेली है, दादर नागर हवेली जो कि पोर्चुगीज़ का डोमिनियन था, मतलब पहले पोर्चुगीज़ वहाँ पर थे, उसे छुड़ाया गया था यहाँ पर, क्लियर है। और उसके बाद इससे यूटी का दर्जा दिया गया। बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर लिखी है, आप काफ़ी डिटेल में देख सकते हैं। और सारी स्टेट्स मैंने यहाँ पर आपको दे दी है ताकि कोई भी क्वेश्चन आता है, कर्नाटका के बारे में है, आंध्र अरुणाचल प्रदेश के बारे में यहाँ पर आपको दिया गया है कि अरुणाचल प्रदेश जो है वो आसाम से सेपरेट किया गया था और उसे यूटी का स्टेटस कब दिया गया, फिर राज्य का दर्जा कब दिया गया, सारी चीज़ें इसमें लिखी गई हैं। आगे आप देखिएगा, आगे दमन एंड दीव के बारे में भी लिखा गया है कि Daman and Diu either part of Goa which itself UT, Daman and Diu become a separate UT on May 30 1987। तो ये बहुत सारी चीज़ें इसमें दी गई है, गोवा के बारे में भी दिया गया है, डिफरेंट डिफरेंट जो स्टेट्स हैं वो किससे बने हैं, किससे अलग हुए हैं, बाउंड्रीज कैसे अल्टर हुई, ये सारी चीज़ें इसके अंदर यहाँ पर दी गई है, जो कि आपके लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देख लीजिएगा, यहाँ पर प्रॉपरली मैंने देकर रखा है। तो ये जो पूरी चीज़ थी वो यूनियन के अंदर आती थी। अब हम बात करेंगे सिटीजनशिप की, नागरिकता की बात करेंगे। छोटा टॉपिक है नागरिकता भी, बहुत टाइम इसमें नहीं लगने वाला है, छोटा सा टॉपिक है और आराम से इस टॉपिक को हम कवर कर लेंगे। देखिए, सिटीजनशिप का मतलब क्या होता है? सिटीजनशिप का बेसिकली हिंदी में तो मतलब होता है नागरिकता। हम सभी जानते हैं कि हमने जो नागरिकता के प्रावधान है, तो चीज़ें हैं नागरिकता की, जैसे कि हमारे देश के अंदर ड्यूल सिटीजनशिप नहीं दी जाएगी, हमारे देश में सिंगल सिटीजनशिप रहेगी। ये सारी चीज़ें हमने बहुत सोच समझ के संविधान में इंक्लूड, सोच समझ के संविधान में इंक्लूड इसलिए की थी कि नागरिकता एक बहुत ही सेंसिटिव सब्जेक्ट होता है। आज के टाइम पर आप देख रहे हैं कि सरकार ने जैसे ही कुछ संशोधन किए हैं नागरिकता को लेकर, देश के कुछ हिस्सों में इसको लेकर आक्रोश भी था और हमने कई आंदोलन भी इसको लेकर देखे। हाँ, मैं यहाँ पर सी ए ए की बात कर रहा हूँ। तो बहुत सारी चीज़ें थी यहाँ पर, एन आर सी को लेकर भी कुछ चीज़ें हो रही थी, हालांकि वो जो चीज़ें हैं वो काफ़ी अलग है और हम आगे जाके उसके बारे में डिस्कस करेंगे। अभी हम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो आपके सिटीजनशिप है उसके बारे में बात करते हैं। तो कुछ स्टैटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखिएगा। पहली बात, सिटीजनशिप का जो प्रावधान है, जो हमने बेसिकली सिटीजनशिप ली है, एकल नागरिकता का प्रावधान, वो हमने यूनाइटेड किंगडम मतलब ब्रिटिश के संविधान से लिया है। ये पार्ट सेकंड के अंदर आता है और पार्ट फाइव से लेकर, ध्यान से सुनिएगा, आर्टिकल पाँच से लेकर आर्टिकल ग्यारह तक नागरिकता की बात करता है। अब आर्टिकल पाँच से लेकर ग्यारह तक बेसिकली तीन चीजों के अंदर नागरिकता को डिफाइंड किया गया है, अलग किया गया है। इसमें पहला पॉइंट कहता है identify citizens at the commencement of the constitution, मतलब जब देश में संविधान लागू हो गया, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास की बात कर रहे हैं, उस समय भारत का नागरिक किन किन व्यक्तियों को माना जाएगा। इसमें चार आर्टिकल्स में इसी के बारे में बताया गया, आर्टिकल पाँच, छः, सात और आठ, इसमें से आर्टिकल सिक्स बड़ा इंपॉर्टेंट है आपके लिए और आर्टिकल एट भी इंपॉर्टेंट है, हम दोनों के बारे में ही बात करेंगे। आगे हम बात करते हैं loss of citizenship and single citizenship. Bharat की नागरिकता का लॉस कैसे हो सकता है, यहाँ पर ऑटोमेटिकली लॉस की बात करेंगे। आर्टिकल नाइन काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये हमारी एकल नागरिकता के बारे में भी बताता है कि हमारे देश में रहते हुए, भारत के नागरिक होते हुए आप किसी दूसरे देश की नागरिकता नहीं ले सकते। अगर आपने ले ली तो भारत की जो नागरिकता है, आपकी जो इंडियन सिटीजनशिप है, वो ऑटोमेटिकली डिसॉल्व हो जाती है। हम डिटेल में पढ़ेंगे। इसके बाद आर्टिकल टेन और इलेवन बताते हैं कि पार्लियामेंट के क्या क्या पावर है भारतीय नागरिकता को लेकर। दोनों ही काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसमें आर्टिकल इलेवन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसके बारे में भी हम बात करेंगे। अब सबसे पहले बात करते हैं आर्टिकल फाइव की। आर्टिकल फाइव क्या कहता है? आर्टिकल फाइव अगर आप देखें तो ये कह रहा है citizenship at the commencement of the constitution of the constitution every person who has a domicile in the territory of India, domicile in the territory of India. देखिए बेसिकली यहाँ पर बात की जा रही है कि किस व्यक्ति को भारत का नागरिक माना जाएगा छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, और डोमिसाइल की बात की जा रही है। डोमिसाइल का क्या मतलब होता है? आप किसी एरिया के अंदर जब काफी लंबे समय से रह रहे हैं तो आप उस एरिया के डोमिसाइल सर्टिफिकेट बनवाते हैं, आप उस एरिया के नागरिक कहलाते हैं, उस एरिया के रहवासी कहलाते हैं। ये उसी की बात की जा रही है। इसमें तीन पॉइंट्स थे, नोट करते जाइएगा। पहला था बर्थ, कि अगर किसी व्यक्ति का जन्म भारत के अंदर हुआ है, ठीक है, उन्नीस सौ उनपचास, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास की बात कर रहे हैं कि अगर किसी व्यक्ति का जन्म भारत में हुआ है, उसके बाद हो रहा है, तो वो भी भारत का नागरिक माना जाएगा, उस व्यक्ति को भी भारत का नागरिक माना जाएगा। उसके बाद अगर किसी के माता पिता, मतलब मदर हो या फादर हो, उनका जन्म भारत में हुआ है तो उस व्यक्ति को भी भारत का नागरिक माना जाएगा, क्योंकि हो सकता है कि आगे जाके वो व्यक्ति पैदा होगा, उस समय पैदा नहीं हुआ है तो उसे भी भारत का नागरिक माना जाएगा। तीसरा ये है कि ये जो डेट है कमेंसमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, उससे पाँच साल पहले से अगर कोई व्यक्ति भारत में रह रहा है, मतलब माता पिता का जन्म नहीं हुआ है देश के अंदर, पर पाँच साल पहले से वो व्यक्ति भारत में रह रहा है, तो उसे भी भारत का नागरिक माना जाएगा। ये तीन चीज़ें इसके अंदर बताई गई थी। अब इसके बाद आता है आर्टिकल सिक्स, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इसलिए कि इसको बहुत डिटेल में आपको नहीं जाना है, बट एक पॉइंट याद रखिएगा, आर्टिकल सिक्स इंपॉर्टेंट इसलिए बिकॉज ये बेसिकली बताता है माइग्रेंट्स के बारे में, पाकिस्तान से आए हुए लोगों के बारे में भी बता रहा है, माइग्रेंट्स के बारे में बताता है कि किसे नागरिक माना जाएगा, जो व्यक्ति पाकिस्तान से आए हैं उन्हें क्या नागरिक माना जाएगा, अगर नागरिकता उनको दी जा रही है तो किन बेसिस के ऊपर दी जा रही है। दो मेजर डेट्स हैं, देखिए एक है नाइनटीन सेवन नाइनटीन फोर्टी एट, उसके पहले किसे नागरिक माना जाएगा, और नाइनटीन सेवन नाइनटीन फोर्टी एट के बाद किसे नागरिक माना जाएगा। बेसिकली माइग्रेंट्स की बात की जा रही है, ऐसे लोग जो पाकिस्तान से भारत आए हैं। इन बीच में एक परमिट सिस्टम यहाँ पर चलता था, मैं बहुत डिटेल में इस परमिट सिस्टम के नहीं जाऊंगा बिकॉज आगे जब हम आगे मिलकर क्लासेस में आएंगे आप उस समय देखेंगे, उस समय हम परमिट सिस्टम के बारे में डिटेल में बात करेंगे। अभी बात की जाए कि पहले वीज़ा जैसी चीज़ नहीं थी, पहले परमिट सिस्टम जैसी चीज़ों को चलाया गया था कुछ डेट्स के बीच में, ताकि लोग इधर से उधर जा सकें, भारत का व्यक्ति पाकिस्तान आ सके, पाकिस्तान का भारत आ सके। कुछ समय के लिए चीज़ की गई थी, बट उसके बाद ये आइडेंटिफाई करना बहुत मुश्किल हो रहा था कि भारत का नागरिक किसे माना जाए और पाकिस्तान का नागरिक कौन है, इसलिए इस परमिट सिस्टम को हटा दिया गया और नागरिकता को लेकर रूल लाए गए। सबसे पहले हम बात करते हैं बिफोर 19/7/1948 की। बेसिकली यहाँ पर बात की जा रही है 19 जुलाई 1948 से पहले इसे भारत का नागरिक माना जाएगा। ठीक है, यहाँ पर माइग्रेंट्स की बात की जा रही है, मैं फिर से कह देता हूँ पाकिस्तान के जो लोग हैं, पाकिस्तान से आए हुए लोगों की इसमें बात की जा रही है। पहले he will consider Indian citizen if he or either of his parents or any his grandparents was born in India. किसे माना जाएगा? जो पाकिस्तान से व्यक्ति आया है, या तो वो या उसके माता पिता, आइदर ऑफ his parents, माता पिता में से कोई एक, या फिर दादा दादी जी का जन्म भारत के अंदर हुआ हो, या he is residing in India since the migration date, जो माइग्रेशन डेट दी गई है तब से वो भारत में रह रहा है तो उसे भारत का नागरिक मान लिया जाएगा। ये कंडीशन थी बिफोर के लिए। इसके बाद आफ्टर 19 जुलाई 1948, जो बाद में आए हैं, 19 जुलाई 1948 के बाद में आए हैं, उनके लिए क्या-क्या कंडीशंस थी वो देखते हैं। पहली कंडीशन थी ही or either of his parents or any his grandparents was born in India. कि वही कंडीशन है कि या तो उसका जन्म या उसके माता पिता का जन्म, किसी माता पिता में से किसी का भी जन्म, या फिर उसके ग्रैंड पेरेंट्स का जन्म भारत में हुआ हो। इसके अलावा he has been living in India at least six months after migration. Migration की डेट के बाद कम से कम छः महीने तक वो भारत में रह रहा हो, मतलब पाकिस्तान से आया है और पाकिस्तान से आए हुए भारत में वो आ चुका है और भारत में आए हुए उसे कम से कम यहाँ पर हो गए हैं छः महीने, अगर ऐसा है तो भी वो भारत का नागरिक मान लिया जाएगा। इसके बाद he has submitted his registration application, उसने अथॉरिटीज़ के पास अपनी रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन को सबमिट कर दिया हो, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है किसी भी माइग्रेंट के लिए। ये आपको भारत सरकार को बताना पड़ेगा। जैसे आज के टाइम पे भी आप देखते हैं कि रजिस्ट्रेशन फॉर्म तो फिल करना होगा, सरकार को बताना होगा कि आप भारत में रहना चाहते हैं, आपकी जो इच्छा है, तो वो फॉर्म आपने उस समय फिल कर दिया हो। इसके बाद he has been registered as a citizen of India by an official appointed in the behalf by the government of India, या फिर उसे एक रजिस्टर्ड सिटीजन घोषित कर दिया गया है एक ऐसे अधिकारी के द्वारा जिसे भारत सरकार ने अपॉइंट करा है देखने के लिए कि जो भी व्यक्ति पाकिस्तान से आए हैं वो कौन-कौन एलिजिबल है, उन्हें भारत का नागरिक मान लिया जाए। इन क्लॉजेस की यहाँ पर बात की जा रही है, ये सारी कंडीशन थी। ये कब की है? ये आफ्टर है 19 जुलाई 1948। तो ये चीज़ याद रखिएगा।
काफ़ी डिटेल में हो गया ये, बट आपको थोड़ा सा समझना ज़रूरी है। इसके बाद हम आते हैं आर्टिकल सेवन के ऊपर। अब देखिए आर्टिकल सेवन थोड़ा सा अलग है। आर्टिकल सेवन क्या है मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बताना चाहूँगा, पर इन स्लाइड्स के थ्रू हम आर्टिकल सेवन को समझते हैं, क्योंकि ये भी बात करता है rights of citizenship of certain migrants to Pakistan, उन लोगों के अधिकारों की जो कि माइग्रेंट्स हैं पाकिस्तान से, की बात करते हैं। अब देखिए क्या हुआ, मान लीजिए जब देश का पार्टीशन हुआ तो कुछ लोग भारत से निकलकर कहाँ चले गए, पाकिस्तान के अंदर चले गए। आफ्टर फर्स्ट मार्च 1947 की यहाँ पर बात की जा रही है कि can't acquire Indian citizenship even article five and six gives permission to him. अगर आर्टिकल पांच और छह भी इन्हें परमिशन दे रहे हैं तो भी ये सिटीजनशिप एक्वायर नहीं कर सकते हैं। क्यों नहीं कर सकते? कि भारत से ये पलायन करके कहाँ जा चुके हैं, पाकिस्तान जा चुके हैं। इनकी इच्छा थी कि भारत में वो नहीं रहेंगे, वो पाकिस्तान जाना चाहते थे तो वो पाकिस्तान चले गए हैं। डेट याद रखिएगा फर्स्ट मार्च 1947, डेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पाँच मार्च 1947 के बाद जो भी लोग पाकिस्तान में चले गए हैं फिर वो वहीं के नागरिक माने जाएंगे। अगर आर्टिकल फाइव और सिक्स की चीज़ों को वो फुलफिल कर भी रहे हैं तो भी उन्हें नागरिक नहीं माना जाएगा, इंडियन सिटीजनशिप एक्वायर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अपनी मर्जी से वो पाकिस्तान के अंदर जा चुके हैं। ये पहली चीज़ आर्टिकल सेवन बोलता है। बट होता क्या है कि कुछ लोग अब क्या है, पाकिस्तान में रहे, उनको ठीक नहीं लगा, उन लोगों की एक वापस इच्छा जागी कि नहीं हमें अब भारत के अंदर ही रहना है। अब भारत के अंदर रहना है तो उन्होंने प्लान किया कि हम वापस भारत के अंदर जाते हैं। They plan to resettle. देखिए यहाँ पर उसी की बात की जा रही है, वापस से रीसेटल करने का उन्होंने प्लान किया कि हमें अब पाकिस्तान में नहीं रहना है, हम वापस से रीसेटल करना चाहते हैं भारत में। अब उन लोगों का क्या, अब देखिए यहाँ पर लिया गया है they has to fulfil all condition of article six. तो आर्टिकल सिक्स के अंदर जो कंडीशंस दी गई है उन सारी कंडीशंस को ऐसे लोगों को फिल करना होगा जो कि पहले पाकिस्तान में चले गए थे पर उसके बाद वापस से भारत में आए और चाहते हैं कि वो भारत में ही बस जाएं। ये उन लोगों की बात कर रहे हैं। आर्टिकल सिक्स में हमने क्या जाना था, आर्टिकल सिक्स में उन लोगों के बारे में बात की थी जो कि पाकिस्तान से भारत आ गए थे। जब देश का बंटवारा हुआ तो पाकिस्तान से काफी माइग्रेंट्स भारत आ गए थे। इसमें बेसिकली हम उसकी बात करते हैं कि ऐसे लोग जो पहले पाकिस्तान में थे और पाकि-, भारत से पाकिस्तान चले गए, वहीं बस गए, और ये इसके बारे में भी बात करता है कि वापस से अगर वो लोग आना चाह रहे हैं भारत में तो उनके लिए क्या कंडीशंस है। देखिए ऐसे जो लोग होते हैं जो कि पाकिस्तान चले गए थे पहले, फिर वापस से इन्होंने इच्छा जताई कि पाकिस्तान से वापस भारत आना है, इन्हें सारी कंडीशंस को फुलफिल करना पड़ेगा। कोई एक कंडीशन दो कंडीशन से काम नहीं चलेगा, सारी कंडीशंस को इन लोगों को फुलफिल करना होगा। अब ये कंडीशंस क्या है एक बार देख लेते हैं। He will consider the Indian citizenship if he or either of his parents or any of his grandparents were born in India, या तो वो खुद पैदा हुए हैं या उनके माता पिता में से कोई या उनके दादा दादी में से कोई एक भारत के अंदर पैदा हुए हैं। He has been living in India at least six months after migration, के वापस वो आ गए हैं और वापस आने के बाद कम से कम छः महीने उन्हें हो गए हैं।
आगे बात की जाए, submitted his registration application has permitted of resettlement, अपनी जो रीसेटलमेंट की एप्लीकेशन है उन्होंने लिख दी हो, सबमिट कर दी हो, और जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की रिकॉग्नाइज्ड अथॉरिटी है उन्होंने इस चीज़ को मान लिया हो, अप्रूव कर लिया हो, रजिस्टर्ड उनको कर लिया हो एज अ सिटीजन। ये सारी कंडीशंस उन्हें फुलफिल करनी होगी तो ही ये चीज़ की जा सकती है। ये काफ़ी चीज़ें डिटेल में थी, आपको बहुत डिटेल में नहीं जाना है। मैं बार बार ये चीज़ इसलिए कह रहा हूँ because citizenship के जो क्वेश्चंस आते हैं cds एग्जामिनेशन के अंदर वो इतना डिटेल में, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं आएंगे। हाँ, इन पॉइंट्स को छूकर जा सकते हैं, इसीलिए ये पॉइंट आपको याद होना ज़रूरी है। चलिए बात करते हैं आर्टिकल 8 की। आर्टिकल 8 बात करता है right of citizenship of certain persons of Indian origin residing outside India. अब इसमें क्या वर्ड याद रखना है, कौन सा, अब क्वेश्चन इस तरीके से आता है कि कौन सा आर्टिकल उन लोगों की बात करता है। जैसे हम बात करें एनआरआई की, नॉन रेसिडेंशियल इंडियंस की बात की जाए, या कोई ऐसा व्यक्ति जो पढ़ाई के लिए भारत से बाहर गया हुआ है, एजुकेशन के लिए गया है या जॉब करने के लिए भारत से बाहर गया हुआ है, उनके बारे में बेसिकली ये बात करता है। तो यहाँ पर दो चीज़ें बात की गई है, he or either of his parents or any of his grandparents was born in India, कि उस व्यक्ति को भी नागरिकता दे दी जाएगी अगर वो उसके माता पिता या दादा दादी में से कोई भारत के अंदर पैदा हुआ हो, या if diplomats of India registered him as citizens of India in the country, या भारत के जो डिप्लोमेट्स हैं जो अलग अलग कंट्रीज के अंदर हैं उस कंट्री के अंदर वो as a citizen of India registered हो। तो ये बेसिकली उनकी बात करता है। तो यहाँ पर ये चीज़ याद रखिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें एक और चीज़ आती है कि ऐसे व्यक्ति जिनके माता पिता भारतीय थे फिर वो भारत से बाहर चले गए हैं और उनके जो बच्चे हैं, ये उनकी भी बात करता है कि उनके जो बच्चे हैं उन्हें भी भारत का नागरिक ही माना जाएगा अगर एक साल के अंदर अंदर बेसिकली उन्होंने इंडियन डिप्लोमेट्स के अंदर या इंडियन डिप्लोमेटिक ऑफिस के अंदर उनका नाम रजिस्टर्ड करवा दिया हो, तो ये उसकी बात भी करता है। अब इसके बाद है आर्टिकल 9 जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मेजरली जो क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं वो आर्टिकल 9 को लेकर ही पूछे जाते हैं। अब आर्टिकल 9 किसकी बात करता है? आर्टिकल 9 बात करता है person voluntary acquired citizenship of a foreign state not be citizen, termination of citizenship की बात करता है कि अगर कोई व्यक्ति ने वॉलेंटरी मतलब जानबूझकर किसी दूसरे देश की नागरिकता को अपना लिया है तो उसकी जो इंडियन सिटीजनशिप है वो टर्मिनेट हो जाएगी ऑटोमेटिकली। मतलब हमारे यहाँ पर सीधी सीधी बात की गई है एकल नागरिकता की, हमारे यहाँ डुअल सिटीजनशिप की बात नहीं की गई है, सिंगल सिटीजनशिप की बात की गई है। तो अगर कोई व्यक्ति, ध्यान से सुनिएगा, अगर कोई व्यक्ति किसी दूसरे देश की नागरिकता को अपना लेता है, वहां का सिटीजनशिप को अपना लेता है, तो उसकी भारत की नागरिकता ऑटोमेटिकली डिसॉल्व हो जाएगी, टर्मिनेट हो जाती है। एग्जाम्पल के थ्रू मैं बता देता हूं आपको।
कौन से पर्सन है, नाम आप ही बता दीजिएगा। एक व्यक्ति है जिन्होंने कैनेडियन पासपोर्ट को ले लिया, मतलब कनाडा की नागरिकता इन्होंने अपना ली। तो जब इन्होंने कनाडा की नागरिकता अपनाई, पहले ये भारत के नागरिक थे, भारत के नागरिक थे बट ये कनाडा गए, कनाडा की नागरिकता इन्होंने अपना ली। तो जब इन्होंने कनाडा की नागरिकता अपना ली तो इनकी जो इंडियन सिटीजनशिप है वो ऑटोमेटिकली क्या हो गई, डिसॉल्व हो गई। अब ये सिर्फ और सिर्फ कनाडा के नागरिक होंगे, ये भारत के नागरिक नहीं होंगे। हालांकि सिटीजनशिप सबमिट भी की जा सकती है, बट यहाँ पर हम इस केस की बात कर रहे हैं कि अगर आपने बिना बताए भी आप दूसरी कंट्री की सिटीजनशिप को एक्वायर कर लेते हैं तो आपकी इंडियन सिटीजनशिप टर्मिनेट हो जाती है। आर्टिकल 9 इसकी बात करता है, इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखिएगा। आगे हम बात करते हैं आर्टिकल 10 की, continuance of the right of citizenship. Every person who is demand who is deemed to be a citizen of India under any of the foregoing provisions of the part shall, subject to the provision of any law that may be made by parliament, continue to be such citizen. देखिए आर्टिकल 10 पार्लियामेंट की एक पावर के बारे में बात करता है कि जितने भी लोगों को इसके प्रीवियस प्रावधानों के तहत भारत की नागरिकता मिली है, उस नागरिकता के चीज़ों को चेंज करने का अधिकार या वो नागरिकता तब तक ही रहेगी उनकी जब तक पार्लियामेंट ने कोई चेंज नहीं किए गए हैं उनकी नागरिकता के अंदर, या कोई मेजर चेंज नहीं किया। पार्लियामेंट का ये पावर है, ध्यान से आप पढ़िए इस चीज़ को। Continuance of the right of citizenship, कि जो लोग को भारत की नागरिकता मिली है वो कब तक भारत की नागरिकता को एंजॉय कर सकते हैं, वो तब तक कर सकते हैं जब तक पार्लियामेंट चाह रहा है। पार्लियामेंट उसमें अल्टर भी कर सकता है, जो कि रूल्स हैं, रेगुलेशन है, उनमें अल्टर भी कर सकता है। बेसिकली उसकी बात कर रहे हैं। ओके, आगे नेक्स्ट आर्टिकल 11 ज्यादा इंपॉर्टेंट ये बात करता है parliament to regulate the citizenship by law. Parliament के पास ये अधिकार है कि वो सिटीजनशिप को रेगुलेट कर सकती है। रेगुलेट का क्या मतलब है? नए कानून बना सकती है सिटीजनशिप को लेकर, नए आर्टिकल्स भी लेकर आ सकती है, नए रूल्स भी लेकर आ सकती है। जैसे अभी हमने देखा जो भारत सरकार एक कानून लेकर आई थी जिसमें भारतीय नागरिकता को लेकर कुछ बात की गई थी, तो ये देश की पार्लियामेंट के पास ये अधिकार है, याद रखिएगा। यहां तक क्लियर है, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, याद रखिए। आर्टिकल 11 काफी इंपॉर्टेंट है ना। अब कौन कौन से कानून बना सकती है? आफ्टर 26 जनवरी 1950 के 26 जनवरी 1950 के बाद इसे भारत का नागरिक माना जाएगा। मतलब आज की तारीख में भी कौन कौन भारत के नागरिक होंगे, इस पर कानून बनाने का अधिकार भी हमारी पार्लियामेंट के पास ही है, जैसा कि हमने हमेशा बात करी है। साथ ही साथ रिस्ट्रिक्ट रिवोक आर्टिकल 5 और 8, आर्टिकल 5 से लेकर 8 के तहत जिन भी लोगों को भारत की नागरिकता मिली है उसको रिस्ट्रिक्ट भी किया जा सकता है और वापस से रिवोक भी किया जा सकता है। इतना ज़्यादा पावर है। तो प्रॉपरली पार्लियामेंट के जो पावर्स को दर्शाता है आर्टिकल, जो डायरेक्टली सिटीजनशिप के बारे में बात कर रहा है, वो होता है हमारा आर्टिकल 11। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और आर्टिकल 11 सीधे सीधे बात करता है पार्लियामेंट के पावर की, किस चीज़ को लेकर, सिटीजनशिप को लेकर। नेक्स्ट हम बात करते हैं।
अब एक इंपॉर्टेंट एक्ट आया था, वो था Citizenship एक्ट 1955। इस एक्ट के तहत ये बताया गया था प्रॉपरली कि भारत की नागरिकता कैसे हासिल की जा सकती है और भारत की नागरिकता का अंत कैसे कैसे हो सकता है। तो भारत की नागरिकता पांच तरीकों से हासिल की जा सकती है। बाय बर्थ है इसमें, बाय डिसेंट है, रजिस्ट्रेशन है, नेचुरलाइजेशन है और इनकॉर्पोरेशन है। इनकॉर्पोरेशन है, सारी चीजें हम डिटेल में समझेंगे। लॉस कैसे हो सकता है, प्रोनाउंसिएशन है, टर्मिनेशन है और डिप्रिवेशन है। ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, यहाँ से चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये कई बार पूछा गया है कि भारत की नागरिकता कैसे ली जा सकती है और नागरिकता का लॉस कैसे हो सकता है, कैसे भारत की नागरिकता त्यागी जा सकती है, ऑटोमेटिकली डिसॉल्व हो सकती है। आर्टिकल 9 के अंदर मैंने बताया था आपको कि अगर आप किसी दूसरी कंट्री की नागरिकता को अपना लेते हैं तो आपकी इंडियन सिटीजनशिप जो है वो डिसॉल्व हो जाती है। ये भी कहीं ना कहीं उसी बारे में ही बात करता है। आगे बात करते हैं, सबसे पहले बात करते हैं बाय बर्थ। बाय बर्थ में कुछ टाइमलाइंस मैंने देकर रखी है। देखिए, 26 जनवरी 1950 से लेकर 1 जुलाई उन्नीस सौ नाइनटीन एटी सेवन तक automatically get Indian citizen in respective of nationality of his और हर पेरेंट्स। इस तारीख तक उन सारे लोगों को भारत की नागरिकता मिल जाती थी जिन्होंने भारत में जन्म लिया है। ये नहीं देखा जाता था कि उनके माता-पिता कहाँ के नागरिक थे, कहाँ के नागरिक नहीं है, और ऑटोमेटिकली जिन्होंने भी जन्म ले लिया है 26 जनवरी 1950 से लेकर 1 जुलाई 1987 तक जिसने भी भारत में जन्म लिया है, ये नहीं देखा जाएगा कि आपके माता-पिता ने कहाँ जन्म लिया है। अगर आपने भारत में जन्म लिया है तो आपको भारत की नागरिकता यहाँ पर ऑटोमेटिकली मिल जाती थी बाय बर्थ। इसके बाद 1 जुलाई 1987 से 3 दिसंबर 2004 तक किन लोगों को भारत की नागरिकता दी गई। देखिए, either of his or her parents is citizen of India at the time of his or her birth. अब सिर्फ ये जरूरी नहीं था कि सिर्फ आपने ही भारत में जन्म लिया हो, ये भी जरूरी हो गया था कि आपके जन्म के समय या तो आपके माता, आइदर ऑफ हिज मतलब या तो आपके माता या आपके पिता, दोनों में से कोई एक भारत का नागरिक हो, दोनों में से किसी एक ने भारत में जन्म लिया हो, बेसिकली यहाँ पर भारत का नागरिक हो, तो यहाँ पर जो है वो आपको नागरिकता बाय बर्थ मिल जाएगी। अब चीजें चेंज हुई। इसके बाद अभी की हम बात करें 3 दिसंबर 2004 से अभी तक के कि both parents are citizen of India और one parents is citizen of India and other is not an illegal migrant. ये अभी की कंडीशन है। पहली कंडीशन की सिर्फ आपके जन्म लेने से काम नहीं चलेगा, हाँ तो आपके माता-पिता दोनों का जन्म भारत में हुआ हो, पहली कंडीशन ये है, या फिर आपके माता-पिता में से किसी एक का जन्म भारत में हुआ हो और जो दूसरा व्यक्ति है वो इनलीगल माइग्रेंट नहीं है, मतलब गैर कानूनी रूप से ये अवैध नागरिक ना हो, इन्होंने गैर कानूनी रूप से भारत में प्रवेश ना किया हो, अगर ऐसा कुछ कंडीशन है तो भी भारत की नागरिकता आपको यहां पर मिल जाएगी। ये आज की कंडीशन है। तो ये था बाय बर्थ। आगे हम देखते हैं।
आगे बाय डिसेंट, डिसेंट का क्या मतलब होता है? पूर्वजों की बात की जा रही है। इसको लेकर भी काफी कंट्रोवर्सी थी। क्या कंट्रोवर्सी थी मैं आगे आपको बताऊंगा। पहले हम बात कर लेते हैं 26 जनवरी 1950 से लेके 10 दिसंबर उन्नीस सौ बावन तक क्या माना जाता था। Get Indian citizenship in his father was citizen of India at the time of his or her birth. अगर किसी व्यक्ति के पिता, माता की बात नहीं की गई थी, अगर किसी व्यक्ति के सिर्फ पिताजी भारत के नागरिक है तो उन्हें भारत का नागरिक माना जाएगा उसके बर्थ के समय पर। मतलब बर्थ के टाइम हुआ है, कोई बच्चा पैदा हुआ है इनमें से इस डेट्स के बीच में और उसने भारत में जन्म लिया है और उसके पिताजी भी भारत के नागरिक थे, तो उसे यहाँ पर भारत का नागरिक मान लिया जाएगा। मदर को इसमें नहीं देखा गया। इसको लेकर काफी आक्रोश उत्पन्न हुआ कि फादर को ही क्यों लिया जा रहा है, मदर को क्यों नहीं लिया गया। इसके बाद रूल्स को चेंज किया गया। 10 दिसंबर 1992 से 3 दिसंबर 2004 तक जो रूल था उसमें ये ले लिया गया कि get, get Indian citizenship if either of his parents, की माता पिता कोई दोनों में से भी कोई एक अगर भारत का नागरिक है उनके जन्म के समय, तो उन्हें भारत की नागरिकता दे दी जाएगी। बिकॉज शुरुआत में सिर्फ पिता को रखा गया था, जो कि बहुत ही गलत बात थी। उसके बाद दोनों को रखा गया, दोनों को समान रूप से अवसर दिया गया, समान अधिकार यहाँ पर दिए गए और फाइनली ये कहा गया कि माता पिता में से किसी का भी जन्म अगर भारत में हो गया है आपके जन्म के समय, या भारत के नागरिक है बेसिकली माता पिता दोनों में से भी कोई और आपके जन्म के समय, तो आपको भारत की नागरिकता मिल जाएगी। इसके बाद थर्ड दिसंबर 2004 से अब तक ये कि birth registered as Indian consulate within one year of birth, कि आपको ये भी करना होगा कि आपके जन्म से एक समय, एक साल के अंदर अंदर आपको इंडियन काउंसलेट के अंदर, मतलब सरकारी ऑफिस के अंदर अपना जन्म प्रमाण पत्र अपने बर्थ को रजिस्टर्ड कराना होगा, ये जरूरी होता है, तो आपको नागरिकता यहाँ पर मिल जाएगी। आगे बात की जाए person origin of Indian, person of Indian origin, जो लोग इंडियन ओरिजिन के हैं, मतलब भारत में रह नहीं रहे हैं अभी पर इंडियन ओरिजिन के हैं, वो उनके माता पिता, उनके दादा दादी भारत के ही नागरिक थे। क्या लिखा है यहाँ पर? A person of Indian origin is any person from another country, ऐसा व्यक्ति जो दूसरी कंट्री का नागरिक है। कुछ एक्सेप्शन कंट्रीज दी गई है, याद रखिएगा। एक्सेप्शन कंट्रीज कौन सी है? पाकिस्तान है इसमें, अफगानिस्तान है, बांग्लादेश भी एक्सेप्शन के अंदर आता है, चाइना है, ईरान है, भूटान है, श्रीलंका है और नेपाल है, एक्सेप्शन के अंदर दिए गए हैं। Who held Indian passport at any time, जिसके पास कभी भी इंडियन पासपोर्ट रहा हो, ठीक है, और हुज पेरेंट्स और grandparents were born in India और who is a spouse of a citizen of और अ पी आई ओ, पी आई ओ मतलब पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन की यहाँ पर बात की जा रही है। तो यहाँ पर सीधा सीधा कहा गया है कि ऐसे व्यक्ति जिसके पास कभी ना कभी इंडियन पासपोर्ट रहा था, मतलब उसने नागरिकता त्याग दी है पर उसके पास कभी ना कभी इंडियन पासपोर्ट रहा था।
और whose parents और grandparents were born in India, या तो उसके या उसके माता पिता या उसके दादा दादी भारत में बॉर्न हुए थे। Who is a spouse of a citizen of India और पी और पी आई ओ, कि जो हमारे देश में पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन होते हैं, जो दूसरे देश में रहते हैं, उनके स्पाउस भी अगर हैं तो वो भी भारत की नागरिकता ले सकते हैं। यहाँ पर उसकी बात की गई है। अब देखिए इसमें तीन चीजें हैं, पर इससे पहले हम जानेंगे बाय रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन कौन-कौन लोग करवा सकते हैं। तीन तरीके से रजिस्ट्रेशन के थ्रू भारत की नागरिकता ली जा सकती है। पहले वो लोग हैं any time held Indian passport, जो आपने पढ़ा है ये उसी को डिटेल में मैं बता रहा हूं ताकि आपको समझ में आ जाए, ताकि हर पॉइंट क्लियर हो। पहला ऐसे लोग हैं जिनके पास कभी ना कभी भारत की नागरिकता रही थी। ये कपल है, मान लीजिए ये कपल किसी दूसरी कंट्री में चले गए, पर इन्होंने भारत की नागरिकता सबमिट कर दी और इनके पास दूसरी कंट्री की नागरिकता आ गई है, पर ये वापस से भारत में आना चाह रहे हैं, भारत की नागरिकता लेना चाह रहे हैं। तो कभी भी अगर ऐसे लोगों ने any time held Indian passport, कभी भी इन्होंने इंडियन पासपोर्ट हेल्ड किया है, इन्हें भी भारत की नागरिकता मिल सकती है। कैसे मिल सकती है हम आगे बात करेंगे। Who or either of their parents, grandparents, grand grandparents were born in the permanent resident in undivided India and other territory that become part of India therefore। मतलब मान लीजिए जो बच्चा है, इसके बच्चे के, ये बच्चा बड़ा हो गया है, इस बच्चे के माता पिता, दादा दादी, इन्हों में से किसी ने भी अगर भारत में जन्म लिया हो, ध्यान से सुनिएगा, भले इस बच्चे ने जन्म जो है वो अमेरिका में लिया है, पर इस बच्चे के माता पिता, दादा दादी, किसी ने भी भारत में जन्म लिया हो तो भी ये रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर सकता है, भारत की नागरिकता के लिए अप्लाई कर सकता है। और तीसरी काफी इंपॉर्टेंट है, spouse of Indian citizen. Bharat के नागरिकों के जो स्पाउस होते हैं कि कोई महिला जो है वो भारतीय है, पति विदेशी है, तो उनको कैसे नागरिकता मिलेगी भारत की, या उसके बारे में बताया गया है। आइए देखते हैं, तीनों ही पॉइंट्स काफी इंपॉर्टेंट है। पहला है बाय रजिस्ट्रेशन के अंदर आपको तीनों के लिए क्या जरूरी है। Person of Indian origin reside in India for seven years. जो पर्सन इंडियन ओरिजिन का है वो कम से कम सात साल से भारत में रह रहा हो, सेवन ईयर याद रखिएगा। Person of Indian origin who is ordinarily residing in any country outside undivided India, married to Indian citizen plus reside seven years in India before, minor children of parents who are citizens of India, a person of full age whose parents are registered citizen of India. एक एक करके सभी को समझते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं यहाँ पर a person full age and capacity who are either of his parents was earlier citizen of independent India and is ordinary resident in India for 12 months. मतलब मान लीजिए कोई बच्चा है, ये जो बच्चा है, इस बच्चे के जो माता पिता हैं, जो इसके पेरेंट्स हैं, वो अभी उनके पास यूके की नागरिकता है, पर माता पिता दोनों का जन्म भारत में हुआ था, दोनों ही भारत के नागरिक थे, बाद में जॉब के सिलसिले में यूके चले गए, वहां की नागरिकता इनको मिल गई। अब ये बच्चा चाहता है कि मुझे इंडियन सिटीजनशिप चाहिए क्योंकि मैं तो भारत का ही नागरिक हूं। तो जी हाँ, a person of full age and capacity, मतलब जब ये बच्चा 18 साल से ऊपर का हो जाएगा, मैच्योर हो जाएगा और भारत में तकरीबन 12 महीने तक निवास कर लेगा, मतलब एक साल निवास कर लेगा भारत में, तो इंडियन सिटीजनशिप के लिए अप्लाई कर सकता है, क्योंकि इसके माता पिता के पास पहले इंडियन पासपोर्ट था, भारत के नागरिक इसके माता पिता रहे थे, ये उन लोगों की बात करता है। इसके बाद Married to Indian citizen plus residing seven years India before applying. मतलब क्या है, ऐसे लोग जिन्होंने, ये जो व्यक्ति प्रीति जिंटा के मान लीजिए, सभी जानते हैं प्रीति, प्रीति जिंटा के हस्बैंड है। अब क्या शादी करते ही इन्हें भारत की नागरिकता मिल गई? नहीं, इन्हें दो कंडीशंस फुलफिल करनी होगी अगर इन्हें इंडियन सिटीजनशिप चाहिए तो। पहला, मैरिड टू इंडियन सिटीजन, किसी भारत के नागरिक से शादी करें, पर सिर्फ शादी करने से नागरिकता नहीं मिलेगी। Residing seven years in India before applying, apply करने से पहले, भारत की नागरिकता अप्लाई करने से पहले सात साल तक इन्हें भारत में रहना पड़ेगा, तो ही ये भारत की नागरिकता के लिए, इंडियन सिटीजनशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मैंने कह दिया है आपको, इतना आसान नहीं है भारत की नागरिकता मिलना, काफी मुश्किल होता है, इट टेक्स टाइम, काफी मुश्किल है यहाँ पर। ओके, इसके बाद है बाय नेचुरलाइजेशन। नेचुरलाइजेशन का क्या मतलब है? 15 years record will be seen. He must reside in India throughout the period 12 months before applying. 11 years should be residing in India, total 12 years. Have knowledge of one language mentioned in 8 schedule, person of good character. देखिए, ऐसे व्यक्ति जो भारत के नागरिक नहीं है, इनके माता पिता भी कभी भारत के नागरिक नहीं थे। जैसे बात की जाए अदनान सामी जी की बात करो, अदनान सामी जी को भारत की नागरिकता मिल गई है। अब शुरुआत में तो ये पाकिस्तान के सिटीजन थे, पाकिस्तान के नागरिक थे। तो ऐसे व्यक्ति जिनका कोई लेना देना नहीं है, माता पिता से कोई लेना देना नहीं है, उनको भारत की नागरिकता कैसे मिलेगी? ये प्रोसेस बहुत टफ होता है और इस प्रोसेस को कहा जाता है बाय नेचुरलाइजेशन, कि नेचुरली आपको धीरे धीरे भारत का नागरिक माना जाएगा। इसके लिए काफी चीजें कड़क होती है। पहला, पंद्रह ईयर का आपका रिकॉर्ड देखा जाता है। क्या रिकॉर्ड देखा जाता है पंद्रह ईयर का? कि पंद्रह साल में आप कितनी बार भारत में आए हैं, कितना टाइम भारत में रहे हैं, आपका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड तो नहीं है, आप किसी गलत गतिविधि के अंदर लिप्त तो नहीं है, ये सारी चीजें देखी जाती है। इसके बाद he must reside in India throughout the period 12 months before applying. मतलब मान लीजिए कि वो अप्लाई कर रहे हैं तो अप्लाई करने से एक साल पहले तक उन्हें भारत में ही रहना पड़ेगा। ये नहीं कर सकती एक साल पहले तक वो जो 12 महीने अप्लाई करने से पहले के जो 12 महीने हैं उसमें से दो महीने वो यूके में चले गए, फिर वापस इंडिया आके अप्लाई कर रहे हैं आने वाले 9 या 10 महीने के बाद, ये नहीं किया जा सकता है। पूरे 12 महीने आपको भारत में ही प्रेजेंट रहना पड़ेगा अप्लाई करने से पहले। बट क्या सिर्फ 12 महीने से काम चल जाएगा? नहीं, यहाँ पर टोटल होते हैं 12 साल। जैसे 11 year should be reside in India, ग्यारह ग्यारह साल उन्हें भारत में रहना होना चाहिए। साथ ही साथ जो एक साल का पीरियड होता है ना, वो रजिस्ट्रेशन के बाद का होता है, तो टोटल 12 साल होते हैं। बट जो रिसाइडिंग देखी जाती है वो 11 साल की होती है, प्रॉपरली देखी जाती है कि कितना आप रहे हैं यहाँ पर। एक साल का पीरियड वो रजिस्ट्रेशन के अंदर जाता है, इसलिए इसे 12 साल मान लिया जाता है। Have knowledge of one language mention in eight schedule, आठवें शेड्यूल के अंदर जो 22 भाषाएं दी गई है, जो रिकॉग्नाइज्ड लैंग्वेजेस हैं, उसमें से एक भाषा इन्हें आनी चाहिए। और he should be person of good character, इनका कैरेक्टर सही होना चाहिए, इनका चरित्र सही होना चाहिए। ऐसा नहीं कि भारत विरोधी कोई व्यक्ति है और उसने कंडीशन फुलफिल कर रही है तो उसे भी भारत का नागरिक मान लिया जाएगा, ये नहीं होता है। He should be the person of good character. याद रखिएगा, एक साल का यहाँ पर 11 लिखा है, नीचे टोटल 12 ईयर लिखा है, कंफ्यूज मत होइएगा। ये जो 12 मंथ्स है ना, ये कंसिडर किया जा रहा है रजिस्ट्रेशन का। पूरा प्रोसेस एक साल और लग जाता है, इसलिए इससे टोटल जो काउंट किया जाता है वो कितना किया जाता है, 12 साल किया जाता है। और ये भी देखा जाता है कि 15 साल अगर आप रहे हैं तो तकरीबन आप 11-12 साल भारत के अंदर ही रहे हो, ये कंडीशंस होती है। आगे बात करते हैं बाय नेचुरलाइजेशन के बाद एक एक्ट आया था सिटीजनशिप के अंदर, देख लीजिएगा। A person can acquire citizenship by naturalization. He, she is ordinary resident of India for 12 years throughout 12 months preceding the date of application and 11 years in the aggregate. जैसा कि मैंने आपको बताया कि 11 साल एग्रीगेट रहना चाहिए और 12 महीने जो है वो रहना पड़ेगा। 12 months preceding the date of application के एप्लीकेशन फिल करने के बाद आप कितना रहे हैं उसको देखा जाता है। And fulfils the qualification in the third schedule of the citizenship act. और तीसरे शेड्यूल के अंदर सिटीजनशिप के अंदर जो भी क्वालिफिकेशंस दी गई है, जो भी रिक्वायरमेंट्स दी गई है, वो फिल कर रहा हो। ओके, आगे बात करते हैं। इसके बाद है बाय इनकॉर्पोरेशन। अब देखिए पौंडीचेरी को जो भारत ने एक्वायर किया, मतलब कोई एरिया है उसको भारत ने अपने अंदर मिला लिया, तो क्या उस एरिया के जितने भी लोग हैं वो भारत के नागरिक ऑटोमेटिकली बन जाते हैं? ऐसा नहीं होता है। बाय एक्वायजेशन भी भारत की नागरिकता मिल जाती है कि भारत आगे जाके अगर किसी एरिया को एक्वायर कर लेता है तो वहाँ के जो लोग हैं, वहाँ के रेसिडेंट हैं, वो भी भारत के नागरिक बन जाएंगे। बट सारे रेसिडेंट नहीं बनते, इसके लिए स्पेशल रूल्स निकालता है। जैसे कि जब पौंडीचेरी को एक्वायर किया तो सिटीजनशिप पौंडीचेरी ऑर्डर 1962 निकाला गया, मतलब उसमें बताया गया कि पौंडीचेरी में रहने वाले किन किन लोगों को भारत की नागरिकता मिलेगी। तो ये स्पेशल ऑर्डर्स निकालता है और इन स्पेशल ऑर्डर्स के हिसाब से फिर भारत की नागरिकता के रूल्स दिए जाते हैं एक्वायजेशन के मुद्दे के ऊपर, जो अलग अलग होते हैं यहाँ पर। तो याद रखिएगा एक्वायजेशन भी जो है एक, या इनकॉर्पोरेशन जो है वो भी एक प्रोसेस है भारत की नागरिकता को प्राप्त करने का, बट इसके सिनेरियोज काफी अलग होते हैं। आगे बात की जाए लॉस ऑफ सिटीजनशिप, ये चीजें सिटीजनशिप एक्ट 1955 के अंदर दी गई हैं कि कैसे भारत की नागरिकता का अंत हो जाता है। ये तीन तरीके से, पहला है रिनाउंसिएशन, दूसरा है टर्मिनेशन और तीसरा है डिप्राइवेशन। देखिए रिनाउंसिएशन का क्या मतलब होता है, ये कुछ इस तरीके का है कि आपने खुद ही डिक्लेयर कर दिया कि मुझे भारत की नागरिकता नहीं चाहिए, आपने खुद ही बोल दिया है कि मुझे भारत की नागरिकता नहीं चाहिए। दूसरा है टर्मिनेशन। टर्मिनेशन में क्या होता है कि आप किसी दूसरे देश की नागरिकता अपना लेते हो तो आपकी भारत की नागरिकता ऑटोमेटिकली खत्म हो जाती है। तीसरा है टर्मिनेटेड बाय द गवर्नमेंट, मतलब सरकार खुद से आपकी भारत की नागरिकता को खत्म कर देती है, मतलब सरकार ने खुद ये स्टेप लिया। इसको सिंपल से शब्दों में समझा जाए कि आप एक स्कूल के अंदर है, अगर आप खुद से टीसी लेके स्कूल से निकल जाते हैं तो वो होगा डिक्लेरेशन या रेनाउंसिएशन। अगर आप ये करते हैं कि आप स्कूल को बना बताए दूसरे स्कूल में एडमिशन ले लेते हैं तो पहले स्कूल से आपका एडमिशन ऑटोमेटिकली डिसॉल्व हो जाता है, यह आता है टर्मिनेशन के अंदर। और तीसरा होता है कि स्कूल से आपको निकाल दिया जाए, स्कूल ही आपको भगा दे, तो ये होगा आपका डिप्रावेशन। तो तीनों के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे।
सबसे पहले हमारा आता है डिप्रावेशन। डिप्रावेशन का क्या मतलब होता है? Basically termination by the government. अब ये सबसे इंपॉर्टेंट है, बाकी दोनों तो आपको समझ में आ गए थे। पहले में क्या हो रहा है कि आपने खुद ही बोल दिया कि हमें भारत की नागरिकता नहीं चाहिए, आपने डिक्लेरेशन दे दिया, आपने फॉर्म सबमिट कर दिया कि हम दूसरे देश की नागरिकता अपना रहे हैं और अपनी जो इंडियन सिटीजनशिप है वो सबमिट कर रहे हैं। ये चीज़ तो होती है आपकी रिनाउंसिएशन के अंदर। दूसरा है टर्मिनेशन, मैंने बताया है आर्टिकल 9 के अंदर ये चीज़ होती है कि आपने जानबूझ के भारत की नागरिकता किसी दूसरे देश की नागरिकता ले ली है, तो भारत की नागरिकता आपकी टर्मिनेट हो जाती है। ये होता है आर्टिकल 9 के अंदर। तीसरा जो है वो है डिप्रावेशन की आपकी नागरिकता को भारत सरकार छीन सकती है किन किन कंडीशंस के ऊपर। पहला, residing out of India for seven years continuously. अगर कोई व्यक्ति लगातार सात साल से भारत से बाहर रह रहा है, भारत में आया ही नहीं है, सात साल हो गए हैं, वो किसी दूसरी कंट्री में गया था और लगातार सात सालों से भारत में रह रहा है, भारत में आया नहीं है, ऐसी कंडीशन के अंदर उसकी जो सिटीजनशिप है वो ली जा सकती है। अगर उसने if citizenship get by fraud, अगर उसने फ्रॉड के थ्रू सिटीजनशिप ले ली है, गलत डॉक्यूमेंट्स प्रेजेंट कर दिए हैं, तो भी उसकी सिटीजनशिप को लिया जा सकता है, टर्मिनेट किया जा सकता है, सरकार खुद कर देगी। Person is disloyal to Indian constitution, ऐसा कोई व्यक्ति जो भारतीय संविधान के लिए डिसलॉयल है, मतलब आतंकवादी है, आतंकवादी गतिविधियों के अंदर लिप्त है, संविधान को नहीं मानता है, ऐसे पर्सन की भी सिटीजनशिप को लिया जा सकता है, टर्मिनेट किया जा सकता है। इसके बाद unlawful trade and communication with enemy during war, ऐसा कोई व्यक्ति जो वॉर के समय, मतलब हमारे किसी दूसरे देश के साथ युद्ध चल रहा है और वो व्यक्ति उस देश के साथ व्यापार कर रहा है, अनलॉफुल कम्युनिकेशन कर रहा है, अनलॉफुल ट्रेड कर रहा है, वेपन सप्लाई कर रहा है, देश विरोधी गतिविधियों के अंदर लिप्त है, तो भी उसकी नागरिकता को छीना जा सकता है। भारत सरकार के पास ये पूरा अधिकार है। इसके बाद if a citizen within five years after registration, मतलब ऐसा कोई व्यक्ति जिसने रजिस्ट्रेशन के थ्रू भारत की नागरिकता ली है और पांच साल के अंदर ही किसी दूसरे देश के अंदर उसे जेल हो गई और उस जेल में वो दो साल से ज्यादा रहा है, मतलब ये कुछ इस तरीके का है कि यूके का पर्सन था, वो भारत में आता है, रजिस्ट्रेशन के प्रोसेस के थ्रू भारत की नागरिकता लेता है, फिर वो घूमने के लिए ब्राजील जाता है, ब्राजील में जाके वो ड्रग सेल करता है और ब्राजील की सरकार उसे तीन साल की सजा दे देती है। अगर ऐसा कुछ हुआ तो उस व्यक्ति की नागरिकता जो है वो सॉल्व हो जाएगी, सरकार उसकी नागरिकता को टर्मिनेट कर देगी, ये कहा गया है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें थी जिसके बारे में हमने जाना है। अब एक एक्ट आया था 2019 के अंदर जिसे हम सी ए ए के नाम से जानते हैं, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट। इस एक्ट को लेकर काफी ज्यादा विवाद भी था, 2019 के अंदर ये एक्ट आया था। इससे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इसलिए एक बार इसे भी समझ लेते हैं। बेसिकली एक्ट क्या था, the C A A provide citizenship on the basis of regional to region religion to six undocumented non-Muslim communities, Hindu, Sikhs.
तो ये था citizenship and union and territory, जिसके बारे में हमने पूरा डिटेल में समझा है कि क्या है। इससे जो क्वेश्चंस आते हैं वो काफ़ी आसान से होते हैं, जैसे कि कौन से आर्टिकल के अंदर टर्मिनेशन के बारे में बताया गया है, आर्टिकल 9 की जैसे बात की जाए, सिटीजनशिप का प्रावधान हमने किस कंट्री से लिया है ये उसकी बात की जाती है। आर्टिकल 1 के बारे में आपसे पूछा जा सकता है, या ये पूछा जा सकता है कि जब भी किसी स्टेट के नाम में चेंज होता है तो किस आर्टिकल के अंदर वो लॉ है। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। चलिए एक बार रिवीजन कर लेते हैं क्या क्या चीज़ें हमने देखी है। एक क्विक रिवीजन काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है आपकी सारी एग्जामिनेशंस के लिए। शुरुआती तौर पर हमने जो जो चीज़ें देखी, सबसे पहले हमने आर्टिकल 1 देखा जिसमें बात की गई द यूनियन ऑफ स्टेट्स की। इसके बाद हमने आर्टिकल 2 देखा। आर्टिकल 2 के अंदर ये बताया गया था कि किसी भी नए स्टेट को कैसे एडमिट किया जा सकता है, पार्लियामेंट के पास ये पावर है। यहाँ पर नए स्टेट की बात की जाती है, एग्जिस्टिंग स्टेट्स की बात नहीं की जा रही है। आर्टिकल 3 की अगर बात की जाए, आर्टिकल 3 के अंदर बाउंड्रीज की बात की गई थी, बाउंड्रीज को अल्टर किए जाने की बात की गई थी। एग्जिस्टिंग स्टेट्स के नाम में चेंज किया जा सकता है, बाउंड्रीज को अल्टर किया जा सकता है, उनकी बाउंड्रीज को बढ़ाया जा सकता है, कम किया जा सकता है, ये सारी बातें कही गई थी। इसके बाद आर्टिकल 3 की अगर मैं बात करूं, आर्टिकल 4 की टू और आर्टिकल 4 में आर्टिकल 2 और 3 के बारे में ये कहा गया था कि इसके लिए संविधान में संशोधन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, नॉर्मल प्रोसेस के थ्रू, सिंपल मेजॉरिटी के थ्रू भी ये चीज़ की जा सकती है। आर्टिकल 3 और 3 के तहत जो भी कानून बनाए जाएंगे उन कानूनों के लिए संविधान में संशोधन नहीं करना पड़ेगा, ये बात इसमें कही गई थी। आगे बात करते हैं, इसके बाद हमने देखा था फजल अली आयोग की बात की गई थी। हमने देखा था कि स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन संविधान के अंदर जैसे ही देश का संविधान बना उसके बाद भाषा के आधार पर राज्यों की मांग उठने लगी। आंध्र प्रदेश वो पहला राष्ट्र था जिसे भाषा के आधार पर राज्य का दर्जा दिया गया और इस कमीशन को बनाया गया था। कमीशन ने अपनी रिपोर्ट दी, रिपोर्ट में तो कमीशन ने मना किया था कि भाषा के आधार पर राज्यों का दर्जा नहीं देना है, पर उसके बाद भी देश में आंदोलन उठने लगे और आंदोलनों के बाद फिर ये चीज़ करनी पड़ी। उसके बाद देश में कई राज्य बने। शुरुआत की बात की जाए, गुजरात है, दादर नागर हवेली के बारे में हमने देखा और कई सारे स्टेट्स के बारे में देखा कि वो कहाँ से डिवाइड हुए थे। ये सारी चीज़ें हमने काफ़ी डिटेल में देखी है और ये याद रखिएगा क्योंकि कई एग्जाम्स में ये चीज़ कई बार पूछ ली जाती है। के बाद हमने सिटीजनशिप के बारे में देखा। पार्ट 2 के अंदर आर्टिकल 5 से लेकर आर्टिकल 11 तक सिटीजनशिप का प्रावधान है। 5, 6, 7, 8 ये बताते हैं कि किसे भारत का नागरिक माना जाएगा जब देश का संविधान लागू हुआ। आर्टिकल 9 लॉस ऑफ सिटीजनशिप के बारे में बताता है, सिंगल सिटीजनशिप की बात करता है, सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल यही वाला है। इसके बाद पार्लियामेंट के पावर्स को आर्टिकल 10 और 11 डिफाइन करता है, आर्टिकल 5 हमने देखा। इसके बाद आर्टिकल 6 देखा जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है बिकॉज ये बात करता है इंडिया फ्रॉम पाकिस्तान की rights of citizenship of certain person who have migrated to India from Pakistan. Pakistan से जो लोग भारत में आए हैं उनके अधिकार क्या होंगे, उन किसको सिटीजन माना जाएगा।
इसके बाद आर्टिकल सेवन बात करता है बेसिकली कि ऐसे व्यक्ति जो भारत से पाकिस्तान चले गए हैं और वापस पाकिस्तान से लौटकर भारत आए हैं तो उनको कौन कौन सी कंडीशंस फुलफिल करनी होगी। ठीक है, इसमें एदर वन की कंडीशन भी होती है, याद रखिएगा सारी कंडीशन का नहीं है, एदर वन की रहती है। बट जो आर्टिकल सेवन की हम बात करते हैं, आर्टिकल सेवन के अंदर जो भी लोग आते हैं उनको सारी कंडीशंस फुलफिल करनी होती है, सभी, बाकी में एदर वन का क्लॉज लगता है यहाँ पर। इसके बाद जो लोग भारत से बाहर रह रहे हैं उनकी बात आर्टिकल एट करता है। आर्टिकल नाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट था, टर्मिनेशन ऑफ सिटीजनशिप की इसमें बात की गई थी। आगे हम देखते हैं आर्टिकल टेन और आर्टिकल इलेवन पार्लियामेंट के पावर्स के बारे में बताते हैं। इसके बाद सिटीजनशिप एक्ट नाइनटीन फिफ्टी फाइव देखा कि किन पांच तरीके से सिटीजनशिप को एक्वायर किया जा सकता है और सिटीजनशिप का लॉस किन तीन तरीकों से हो जाता है। बाय बर्थ हमने देखा, बाय डिसेंट हमने देखा, इसके बाद पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन क्या होते हैं उनके बारे में बात करी, बाय रजिस्ट्रेशन हमने बात करी, और उसके बाद हमने यहाँ पर यह भी देखा कि जो पंद्रह साल के अंदर नेचुरलाइजेशन का जो प्रोसेस है कि पंद्रह साल का रिकॉर्ड देखा जाता है, कैसे कोई व्यक्ति भारत का नागरिक यहाँ पर बन सकता है। इसके बाद ऑटोमेटिकली कैसे सिटीजनशिप मिलती है ये भी हमने देखा, और बाद में हमने देखा कि लॉस ऑफ सिटीजनशिप कैसे होता है, आपकी नागरिकता कैसे चली जाती है भारत की। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट था डिप्राइवेशन। डिप्राइवेशन याद रखिएगा, डिप्राइवेशन मतलब टर्मिनेट कर देती है भारत सरकार आपकी नागरिकता, और यही चीज़ हमने यहाँ पर समझी। तो ये पूरा लेक्चर था, लेक्चर छोटा था क्योंकि टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। मैं आपको सिर्फ ये बोलूँगा कि एक बार इस टॉपिक को देख लीजिए, आपकी एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाना चाहिए इस टॉपिक को लेकर। चलिए, तो ये पूरा लेक्चर था। मैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मिलता हूँ जो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट भी होगा और थोड़ा सा बड़ा भी होगा। तब तक आप अपनी तैयारी करते रहिए, पढ़ाई करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।